हेलो दोस्तो मैं राहुल आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटुब चैनल टाइम लाइन विथ राहुल पर दोस्तो आज का जो वीडियो है वो बेसिकली मैंने डिफ्रेंस बताने की कोशिस की है जो की डिफेंस, C.A.P.F. एंड पैरा मिलिटरी फोर्स के बारे में है तो डिफेंस के बारे में तो आप जानते हैं आर्मी नेवी एर फोर्स ये डिफेंस का विंग होता है C.A.P.F. का होता है Central Armed Police Force और पैरा मिलिटरी फोर्स मितलब पैरा मिलिटरी फोर्स देखो basically इसमें fork क्या होता है ये जो है ये ये पूरा का पूरा defense में आता है अब defense में देखो ये rocket launcher है ये rocket launcher है ये army के पास होता है ये भी tank है army के पास होता है ये air force के पास होता है ये साथ Apache helicopter है और ये जो है so navy के पास होता है सबमेरीन्स होते हैं बहुत सारे अब तो निउक्लियर सबमेरीन्स भी होते हैं तो यह हो गए यह भी ट्राइ सर्विसेश डिफेंस के अंदर ही आते हैं यह जो स्काई वाला हुआ skycracker का जो uniform पैने हैं वो AFOs के officers हैं या फिर और ये white navy वाले हैं और ये army के हैं तो ये हो गया और ये जो है side में ये paramilitary के अंदर में आते हैं ये लोग ये है Indian Cost Guard ICG और फिर इसके बाद जो ये नीचे में CRPA, BSF, CISF, ये सब ये चारों जो आते हैं वो Central Armed Police Force ये center के अंदर में आते हैं मैं एक के करके सब के बारे में differences next slide में बताते जाऊंगा लेकिन अभी मैंने timeline actually ऐसा figure बना रखा है ताकि आपको पता चले कि rough sketch हो जाए और ये CRPF हुआ जब first वाले हो गए CRPF हो गए अब ये मैं special एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें सब का अलग-अलग जो भी काम है वो मैं explain करूँगा वैसे कुशिस किया है मैंने इसमें ही explain करने की next slide में मैं explain कर दिया हूँ ये BSF हो गए हैं और CRPF तो internal security के लिए होते हैं BSF, इंडिया, पाकिस्तान, इंडिया, बंकना दिस, बॉर्डर पर BSF रहते हैं CISF जो हुए है वो industry वगरा को देखते हैं SSB है, नेपाल बॉर्डर के साथ ITBP, चाइना के साथ Assam Rifles जो है, ये ये actually इसमें मैंने बना दिया है लेकिन Assam Rifles जो है वो paramilitary के अंदर ही आते है paramilitary के अंदर में आते है ठीके, तो अब हम लोग next एक के करके हम लोग समझने की कोशिस करते है अब आते हैं हम लोग defense के बारे में defense और paramilitary defense में क्या होता है जो defense है वो defense ministry के अंदर में आता है अब defense ministry के अंदर में जो हमारे रक्षा मंत्री होते हैं उनके अंदर में आता है ये डिविएंस के तीन ही अंग होते हैं वो होते हैं आर्मी, नेवी और एर फोर्स एक्चुली इनकी पोस्टिंग थोड़ी टफ टरेन में होती है टफ टरेन मतलब की देखो आर्मी के लिए आप लोग जानते हो पीस एरिया भी होता है और फिल्ड एरिया भी होता है पीस एरिया मतलब की जो आप लोग कभी-कभी सुनते होंगे की इन लोग के जोन बना होता है कंटर्मेंट एरिया होता है वो बड़े-बड़े सहरों में भी होता है और एक होता है field area field area हो गया कि जम्मू में हो गया सियाचिन glacier में हो गया जम्मू अगरा में या फिर जहां भी जगड़ा अगरा होते रहते हैं war अगरा या फिर seas fire होते रहता है तो वैसे area को tough train actually बोलते हैं तो generally defense में यह होता है navy के लिए क्या हुआ तो navy के लिए इन लोग को बहुत दूर दूर तक जाना पड़ता है cross border भी होती है आए लोग को थोड़ा costal area में देखो वो Indian cost guard होता है लेकि navy के साथ क्या है कि navy लोग को थोड़ा अंदर तक जाना होगा तो यह थोड़ी posting होगी tough terrain में quota मिलता है अब pension क्या है तो pension देखो pension अभी भी मिलता है लेकिन क्या है न defense में old pension scheme है जैसा market based, share market based नहीं है और यह उसमें सिर्फ defense में बचा हुआ है paramilitary या फिर CAPF में जाओगे तो आपको नहीं मिलेगा सिर्फ defense में ही है अच्छा एक servicemen quota क्या होता है कि एक servicemen quota में होता है कि देखो क्या है कि defense में join करोगे तो आप दो type का होता है एक permanent commission होता है तो permanent commission में तो आप 60 साल के बाद retire करोगे लेकिन जो as a soldier join करते है वो लोग को बहुत पहले retire होना होता है वहाँ से साथ 45 के आसपस में retire हो जाते है कुछ post के लिए 35-40 लिए है इस type से तो आप मतलब एक young age में है क्योंकि उन लोग का fitness level ऐसा होता है कि वो बहुत पहले retire हो जाते है और उस समय वो society को कुछ दे सकते है देश को और भी सिवा कर सकते है तो इसलिए उनके लिए एक सर्विसमेन का quota होता है किसी भी type का vacancy आए आप चाहे banking low चाहे railway low चाहे SSC low चाहे estate level का low किसी भी vacancy में उनके लिए कुछ percentage of sit reserves होते है अब उसमें क्या होता है उनकी cut up बहुत कम जाती है तो यार एक तो तो तुम्हें pension मिल रहा तो एक तो benefit वो मिल गया pension आपको मिल रहा है दूसरी बात आपको reservation मिल गया आपको बहुत असानी से आपका selection हो जाएगा भेंड से आप अलग हो गए और तिसरी जो आप जिस state में आप join करोगे या central government का किसी भी job मिल मालो आपको 20,000 के कोई भी LDC वगरा में ही join कर रहे हो आपका basic 20,000 है 18,000 है अगर आप लेकिन जो आप वहाँ last payment जो receive किये थे ना आप defense में वही से आप इसमें join करोगे आपको salary वही वाला मिलने लगेगा railway में नहीं था तो railway में अब हो गया क्योंकि मैं railway में work करता हूँ तो मुझे पता है यहाँ भी अब लागू हो गया है तो यह हो गया बहुत फायदे हैं यार defense में join करने का defense में और भी बहुत कुछ है एक तो कि बहुत सारे skill वहाँ सिखाय जाते हैं तो वो मैं next slide में आगे के slide में बताऊंगा बहुत सारे मतलब आप वहाँ से एक resource बनके निकलो गया अगर defense join करते हो तो यह early age में ही लोग join कर लेते हैं आर्मी में थोड़ा कम opportunity है आर्मी का थोड़ा कम है लेकि Navy और Air Force में आप जाओ आप तरह तरह के course दिख सकते हो बहुत सारे course होते है आपको एक skilled personality बना देगा अंदर में ताकि बाहर आके आप कुछ भी join कर सकते हो आप बैठोगे नहीं और personality development तो होता ही है आपका generation सही हो जाएगा तो यह होगया defense का respect in society obviously इसमें तो बोलना ही नहीं है जानते ही हो बस defense का ही तो respect है मतलब paramilitary का भी है लेकिन basically यही लोग respect तो है ही भरके है headed by commissioned officer defense में and इसमें paramilitary forces में यह दोनों में क्या होता है कि commissioned officer ही head करते है commissioned officer मतलब होता है कि जैसे आपने सुना होगा कि lieutenant होते हैं major होते हैं इस पे मैं video एक बनाऊँगा ranking जो structure होता है आर्मी ने भी एरफोर्स वगरा में तो यह होता है तो commissioned officer में होता है जो अभी exam हुआ ISS भी वगरा होता है पांस दिन का interview process होता है उसके बाद जो commissioned होते हैं वही सब इसके senior तक बनते हैं इवेन एक NDS क्वालिफाई बन्दा lead कर सकता है आर्मी का head को और obviously करता भी है तो इसमें IS IPS का role दखल नहीं होता है इनका अपना officer होता है वही officer cadre and general तक बनते हैं तो यह हो गया commissioned officer allowances बहुत मिलते हैं allowances मतलब भत्ता बोला जाता है जिसको वो इस defense में बहुत सारे मिलते हैं तरह तरह के बत्ता मिलते हैं आप अगर field area में हो तो बहुत जादा वहाँ extra allowance risk allowance insurance allowance रासन allowance मतलब uniform allowance बहुत type का बत्ता मिलता है तो आपका allowances बहुत जादा हो जाएगा obviously थोड़ी सी tough terrain रहती है तोड़ी दिक्कत होगी लेकिन आपकी family बहुत आराम करेगी दूसरी बात medical facility होती है best education मिलता है आपके child को अच्छे चे टेक्निकल institute है loan मिलता है बहुत सस्ता medical facility आपके family के लिए भी होगा even आप retire कर जाओगे उसके बाद भी आपके family को देख रहे करेगी defense तो बहुत सारे चीज़े हैं इसमें जो कि आपको defense हो लिया देती है promotion obviously promotion बहुत है आप अंदर में पढ़ सकते हैं departmental exam देके आगे बढ़ सकते हैं बहुत सारे हैं इसमें options आते हैं और living standard obviously जब आप देखो क्या है defense एक अचुता रह गया वहाँ political interference बहुँ जाता नहीं रहता है इसलिए बोला जाता हैं थोड़ा कि policing और पुलिस पे थोड़ा उंगली बहु उड़ती है defense पे नहीं उड़ती कारण कि वहाँ politicians का interfere नहीं होता तो उनक्या system Britishers का समय में जो discipline rule regulation यह सब थे वो आज तक कायम है तो वहाँ living standard थोड़ा अच्छा होता है थोड़ा आप देखो गया ना defense वाले थोड़ा Britishers टाइप का life जीते हैं life जीते हैं मतलब कि वो culture रह गया है अभी उसी type का एक्टम आप जाओगे वहाँ तब आपको पता चलेगा मैं इसके बारे में कभी बात में बताऊँगा कैसे रहते हैं कैसे क्या करते हैं मैंने बहुत नजदिक से अबजर्ब किया है मैंने NCC किया है फिर मैंने SSB बहुत बार दिया है बहुत सारे officers को मैं जानता हूँ lieutenant major lieutenant colonel को भी जानता हूँ बहुत सारे को तो मैं उनको बहुत करीब से जानता हूँ इसलिए मैं बात में बनाऊँगा वीडियो अब हम लोग paramilitary के बारे में बात करते हैं लंबा खिच जाएगा वीडियो वैसे फिर हो paramilitary जो है वो home ministry के अंदर में आता है home ministry मतलब गरिह मंत्राल है देखो paramilitary में basically दो ही होते हैं एक assam rifles होता है और दूसरा coast guard होता है NSG भी आती है और कुछ और other special forces हैं जिसको की paramilitary में रखा जाता है इसका कुछ posting थोड़ी असान होती है अब ICG का देखो ICG का है Indian Coast Guard का लेकिन वो posting base वही होती है मतलब coastal areas में होगा बहुत थोड़ी दूर तक ही होती है 20 km, 50 km जो भी हो उसके बाद Navy का start होता है तो इनका यही है ICG का बहुत अच्छे से मैंने वीडियो एक बना रखा है playlist में आप वहाँ देख सकते है इनके क्या rules होते है क्या responsibilities होती है कैसे join कर सकते हो आप इसके बारे मैंने बना रखा है clearly दूसका respecting society obviously paramilitary का भी है क्योंकि बहुत लोगों तो यही नहीं पता कि defense क्या होता है paramilitary क्या होता है और central armed police force क्या होता है तो सब वही जानते हैं कि military और वैसे भी defense को military बोलते है अब वो चितकबरा जैसे ये CRPF ये सबका जो uniform है ने SSB, ITBP ये सबका थोड़ा चितकबरा type का होता है तो वो uniform देखते के साथ बोलते है कि यो तो military वाला ही है defense वाला ही है तो obviously respect है society में headed by commissioned officer फिर से वही क्यूंकि ICG का जो है Indian cost guard का recruitment वही commissioned officer जैसे SSB बगर होता है न वैसे ही होता है SSB का मतलब ये SSB नहीं इसका होता service selection board interview होता है पांच दिन का अच्छा 11th इसमें भी 11th अच्छे खासे मिलते है promotion जो है वो थोड़ा slow है इसमें paramilitary में opportunity इसमें भी है आप skills सीखोगे आप department में रहोगे skills सीखोगे promotion होँगे LDC वगर लेकि थोड़ा slow होता है defense में बोलते हैं सटाक सटाक जल दिल्दी होता है वहां पे special case in ICG यह मैंने mark कर रखा है special case in ICG और वो उसके बीचे region है क्योंकि इसका थोड़ा अलग प्रकरिया है क्योंकि ICG में क्या होता है कि यह ministry of home affairs के अंदर आता है लेकिन manage किया जाता है defense की मतलब इसके दोनों है defense ministry भी है home ministry भी है पैसा देता है home ministry next slide में आते है next slide में यह देखिए यह मैंने दिखाने के कोशिस किया यही मैं बोल रहा था कि यहीं पर मैं बताऊंगा यह देखो यह BASF हुआ BASF देखो यह border के पास guard कर रहे है यह मानलो इंडिया पाकिस्तान का ही border होगा या फिर बंगलादेश के साथ भी यह border होता है इनकी 1965 में सायद अस्थापना होई थी वही इंडिया पाक यूद के समय ही हुआ था इनका अस्थापना तो यह हो गया यह जो second वाले हैं यह CRPF है Central Reserve Police Force तो यह सब Central Armed Police Force के अंदर आते हैं यह center के अंदर होता है और इनका काम civilian और non civilian दोनों type के होते हैं तो यह मैं आगे के slide में बताऊंगा यह मैं अभी basic ऐसे ही बता दे रहा हूँ यह हो गया CRPF Central Reserve Police Force यह होते हैं नकसलाइट से लड़ते हैं अंदर में अगर disturbances होता है नकसलेर या वगरा से तो इसमें CRPF रोपी जाते हैं यह हो गया ITB सॉरी CISF Central Industrial Security Forces यह क्या करते हैं कि जितने भी metro हुए airport हुआ या फिर बड़े बड़े जो industry है public sector के उनकी रखवाली करने का NTPC वगरा तो उनकी जिम इन ही CISF के जिम में होती है यह है ITBP Indian Tibetan Police Force जो इंडिया और चाइना के बॉर्डर में रहते हैं और यह हो गया SSB यह SSB दूसरा है इनका नाम होता है ससस्त्र सीमाबल यह होते हैं इंडिया और नेपाल के बॉर्डर के पास यह मेरे क्याल से यह मतलब जब दंगा नियंतरण वगर होता है न उस समय यह लोग काम करते है तो यह सब Central Armed Police Force के पार्ट हो गए इसके लिए कुछ एक Special Forces के लिए भी मैं वीडियो बनाऊँगा बहुत लंबा होगा वो आप प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा इंट्रेस्ट होगा तो अब मैं C.A.P.F. के बारे में बताता हूँ देखो C.A.P.F. basically क्या होता है न कि Home Ministry के अंदर में आता है यह आपको पता है Home Ministry के अंदर में आता है Home Ministry मतलब गिरियमंत्राल है जो फिलहाला विराज नाथ सिंग है अच्छा इसके अंदर क्या है यह तो सारे आहीं गए BSF, CISF, CISF, CRPF, ITP, PSSB, RAP यह सब तो हैं उसके सिवाए भी SPG जो Special Protection Group होते हैं जो की नेता हुता को जो सेकुरिटी प्रोबाइट करता है न जो भी High Level का इवन प्राइम मिनिस्टर को भी SPG प्रोडेक्ट करते हैं NIA हो गए National Investigation Agency यह भी CAPF कांग है NDRF, जो National Disaster Relief Force करके होता है ऐसा ही कुछ, तो वो हो गए RPF, जो Relief Protection Force होते हैं जो हमारे RLW में तो यह सारे CAPF के हैं या कोई और भी Security Forces of Central Government जो है, वो सब CAPF में आता है पोस्टिंग इनका BDG होता है, कारण EG होने का कि वह यह civilian भी काम करते हैं और non-sivillian भी काम करते हैं, जैसे देखो CISF का जो duty है, इंडस्ट्री वगर तो एक तरह से civilian, non-sivillian को आस-पास के थाना से भी मिला होना SSB, नेपाल, पीस एरिया है हमारा नेपाल के साथ जागडागोला कम होता है इविन चाइना के साथ भी नहीं होता था ITBP के साथ भी, अब थोड़ा relation में खटास आई है तो यह सारे civilian, non-sivillian दोनों काम करते थे तो इसलिए थोड़ा इनका posting भी टीजी होता है created by IPS officer हलाकि इसकी demand है कि इन लोगों को क्या है ना कि CEPF में assistant commandant बनते हैं directly UPSC के तुरू आता है तो उन्हें promote करके senior बनाने के लिए अभी protest बगर होगा था, आवाज हुठाया गया था, commission officer के demand थी कि IPS officer senior बनके आके हमें lead करते हैं उन्हें हमारे area के बारे में ज्यादा knowledge नहीं होती है, यह सचाई भी है तो side demand fulfill हो गई है लेकिन अभी फिलाल वो IPS officer ही उनके जो senior होते हैं senior मोस्तादिकारी, वो IPS officer ही होते है promotion थोड़ा slow है CEPF में selection देखो, क्या होता है na graduation के बाद बनना है commission officer बनना है तो उसके लिए आपको UPSC का निकालना पड़ेगा, UPSC CEPF करके आता है assistant commandant वो vacancy निकालनी होगी तो आप उसके थुरू इसमें join कर सकते हैं, NSG जो होता है na, जो NSG, यह यह, यह, तो NSG होता है वो national security guard तो यह defense और CEPF दोनों से आते हैं, जैसे army के जो जद्धा लोगों में, जो मतलब बहुत, उसमें से selection होती है, तो army से भी, army navy air force जो भी हो इसमें से, और CEPF से भी, जैस central army police force, BSF यह सब से RPF होगर हो, तो इसमें से selection होती है best forces की और वो सारे मिलके तब NSG बनते हैं, national security guard यह होता है अब हम लोग next slide में देखते हैं देखो common point क्या है, common point है पहला, good respecting society, obviously इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है opportunity for a skill development to be a good resource for society इसमें भी कोई डाउट नहीं कारण की यह सचाई है कि society में फीट पैड जाते है, दूसरी बात कि जो skill development है, यह basically navy और air force में हमने बहुत ज़्यादा देखा है बहुत सूना भी है, जानता भी हूँ बहुत मजदिक से, कि air force और navy में बहुत ज़्यादा मिलता है इवन cost guard में भी मिलता है और वैसा नहीं, इस ESO बाकी भी जो CAPF के अंग है या पैरा military force के अंदर में आते हैं इनके पास भी होते हैं, बहुत सारे skill development कोर्से चलते रहते हैं लेकिन क्या है कि यह कहीं न कहीं engage रहते हैं, peace time बहुत कम होता है, और navy air force के साथ क्या है न, कि वो हमेशा participate नहीं करते हैं तो उनका skill development का काम चलते रहता है army का तो हमेशा पाकिस्तान chance रहता रहने नहीं देता और अब तो खिर चाइना नहीं रहने दे रहा है तो यह थोड़ा बीजी रहते हैं इसलिए उनका skill development उतना नहीं हो पाता बढ़ हाँ, opportunity बहुत रहती है facility to live descent like आपको allowances तो बहुत मिलते हैं इसमें no doubt allowances बहुत मिलते हैं और आपके next generation के लिए education facility defense में तो सारे facility सारे institute है उनके, अगर वहाँ नहीं मिलता है तो paramilitary CEPF आप कहीं भी हैं तो आपको education का allowances मिलता है, उसी को भत्ता बोलते हैं तो बहुत सारे allowances आप रहोगे, तो क्या है न, defense में तो army or army का अलग अपना controlment area होता है, वहाँ पे आपको allow नहीं किया जाएगा, वहाँ सारे बिवस्था रहेंगे, बहुत discipline, वहाँ जाने के बाद एक environment ही अलग होता है, जब जाओ कभी मैं तो गया हूँ, मुझे experience है वहाँ का, वहाँ जाने के बाद लगया कि एक दम दूसरी दूनिया में आ गया मैं तो थोड़ा अलग होता है वहाँ का life वह वही लोग feel कर सकता है अब जाओ गया, आप बनते हो तो आप बिल्कुल obviously आपको भी civilian post से अच्छा, opportunity to serve the nation in defense, देखो सही बात है याँ मतलब एक होता है ना कि motherland की शेवा करना या फिर direct participate करना तो obviously none other than this defense, CAPF वैसे आप किसी जौब में है आप directly, indirectly आप अपने motherland को serve कर रहे हो, no doubt लेकिन एक direct serve करना defense join करके तो obviously, आपको एक opportunity मिलती है और defense क्या होता है ना देखो, यह मैं बोलना भूल गया था defense होता है, वह external security depend करता है, उसको ज़्यादा deal करता है Navy, Air Force, चाहिए Army, Army है तो उसके साथ मतलब cross border होता है Navy भी वही है दूसरे देसों के साथ जो भी आप सुनते होंगे, exercise बहुत सारे होते रहते है Air Force का, अभी आपने वह अभी नंदन का के सुना था पाला quarter strike वोगरे यह सब तो external security पर deal करते है CABF जो है न, वो internal security पर deal करते है internal security, मतलब कि अंदर का जो threat है या आप जो भी नेपाल और चाहिना यह सब actually माना जाता था कि पीसे लिया है, यहाँ जगडा आप तो चाहिना में अभी जगडा होने के पहले तक एक bullet fire नहीं होई थी लेकिन अभी देखो, अभी क्या से क्या हो गया आज 50 साल में कभी भी bullet fire नहीं होई थी एक भी लेकिन अभी हो गया तो खैट prepare आना चाहिए and हम लोग capable हैं कि हम किसी को भी जवाब दे सकते हैं अब वो भारत 1962 वाला नहीं रहा बहुत change हो चुका और देखो, fitness level obviously, defense join करो और fitness नहो, अप इसलिए देखो, आप 45 साल का जब वहाँ retire होके आता है न बंदा, वो भी 30 साल का लगता है क्योंकि इसकी fitness level का एक level बन जाता है तो आप जिंदगी बार fit रहोगे, ज़्यादा दिन तक जीओगे और pension देने के लिए सरकार है pension देती है, बहुत सारे तो कुछ-कुछ point छूट चूट चुका है मैं कभी बाद में समरी करूँगा क्योंकि मैं अभी वीडियो बनाना सीख रहा हूँ तो प्लीज आप लोग का मुझे support चाहिए आप subscribe कीजिए चैनल को, obviously subscribe करो यार बढ़ाओ like करो, message को group में बताओ, दोस्तों के बाद share करो, whatsapp group वगरा में share करो facebook पे share करो, reason कि जितना family बढ़ा होगा बहुत लोग को जानकारी मिल जाएगी अगर आपको नहीं आता तो यार कोई आप आपसे पूछता है कि क्या होता है, क्या नहीं होता तो कुछ नहीं लिंक देदो, यार अपना समझते रहे तो obviously उसके लिए भी दोस्त like करो, share करो लोगों के साथ, comment कीजिए आपके comment का इंतिजार है लेकिन अच्छे अच्छे comment कीजिए ठीक है दोस्त मिलते हैं, अगले वीडियो में अच्छे information के साथ, जय हिंद